Hello dear students, welcome back to Soumen Nath's YouTube channel. और आज मैं दो चीज़ के ऊपर बात करूंगा क्योंकि बहुत सारा क्वेश्चन मेरे पास आ रहा है और ये जो क्वेश्चन है रिलेवेंट भी है कि ये जो फर्स्ट सेमेस्टर है as well as third semester, fifth semester as well as seventh semester, ninth semester के जितने सारे स्टूडेंट्स हैं उन लोगों ने ये क्वेश्चन बार बार मुझसे रिपीट किए हैं। जितना भी वीडियो जा रहा है सभी में ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो मैंने सोचा कि इसका एक अलग से वीडियो बनाऊं और आप लोगों को बता दूं कि एक्चुअली क्या है ये। So you need not to worry about anything. So देखिए, पहले मैं answer करना चाहूँगा जो थर्ड सेमेस्टर यानी कि जो सीनियर बैचेस हैं उन लोगों के लिए। आ, तो इसके चलते मैं आप लोगों को और एक बात कहना चाहूँगा कि मेरा जो लेटेस्ट वीडियोस आ रहा है कि एमसीक्यू आप कैसे फाइंड कर सकते हैं, मैंने लास्ट जो वीडियो डाला अभी ये चार पाँच घंटे पहले, वहाँ पे एक क्वेश्चन मैं वहाँ पे मैंने तीनों वेबसाइट के बारे में बात किए थे। बहुत ही उम्दा वेबसाइट्स है, तो आप लोग बहुत ही कम ड्यूरेशन देख रहे हैं, एक वेबसाइट देख रहे हैं तो आपको लग रहा है सब कुछ मिल गया, चलो ठीक है स्किप करके निकल जा रहे हैं, उसी वेबसाइट में ढूंढ रहे हैं। अभी फिर आके बोल रहे हैं कि अगर देखिए ये क्या है कि दो तीन वेबसाइट मैंने क्यों दिया है, अगर किसी को कोई एक वेबसाइट में कुछ नहीं मटेरियल नहीं मिल रहा है तो दूसरे वेबसाइट में जाके आप उसको सर्च कीजिए, तीसरा वेबसाइट है वहाँ पे जाके सर्च कीजिए। तो आप लोग पूरा वीडियो देखेंगे नहीं, बहुत ही छोटा वीडियो होता है पाँच छः मिनट का, वो भी अगर आप नहीं देखते तो फिर आपको बार-बार आके मुझे क्वेश्चन करना पड़ रहा है और इसका मतलब आप वीडियो देख नहीं रहे हैं और ड्यूरेशन जो है घट रहा है, इसका मतलब भी यही साफ इंडिकेट कर रहा है कि आप लोग वीडियो देखते नहीं हैं। तो अगर आप लोग वीडियो देखते नहीं हैं तो मैं वीडियो बनाना बंद कर दूंगा आप लोगों के लिए। तो ड्यूरेशन को उसको जो है उसको आपको जितना तक देखना है, तीनों एटलीस्ट तीनों वेबसाइट हो तो तीनों वेबसाइट तो पहले नाम तो देख लीजिए कौन-कौन सा वेबसाइट है। आप नाम भी देख नहीं देख रहे हैं तो ऐसा नहीं चलेगा भैया, तो आपको चेंज करना पड़ेगा ये पैटर्न। और फिर आप बाद में आके मुझसे क्वेश्चन पूछेगा तो अभी से मैं answer नहीं दूंगा आप लोगों को, तो बाद में मत कहिएगा कि आ, सर ने answer नहीं किया। आ, ये तो मेरा रिक्वेस्ट था आप सभी लोगों से, प्लीज़ समझिए, आप ही लोगों के बेहतरी के लोगों के लिए बेहतरी के लिए मैं ये काम कर रहा हूँ। और जो मैं कहना चाहूँगा, अभी असली वीडियो पे आते हैं कि ये जो यानी कि फिफ्थ, थर्ड, फिफ्थ, सेवेंथ और नाइन्थ सेमेस्टर का स्टूडेंट्स का उन लोगों का क्वेश्चन है कि PCA 2 यानी कि आपका जो प्रैक्टिकल हो या सेशनल हो उसका मार्क्स क्यों नहीं दिया गया और कब दिया जाएगा। तो देखिए, इसके बारे में ये यूनिवर्सिटी ने साफ-साफ कहा है कि ये कॉलेज का जो कॉलेज के ऊपर डिपेंड कर रहा है, क्योंकि कॉलेज ये एग्ज़ाम्स कंडक्ट करते हैं। आप लोग जानते ही हैं कि सेशनल और प्रैक्टिकल जो एग्ज़ाम होते हैं वो कॉलेज कंडक्ट करते हैं और कॉलेज कंडक्ट करने के बाद उसका मार्क्स एंट्री कर देते हैं पोर्टल में, तो जब भी एंट्री करेगा तब आप लोगों को वो मार्क्स शो होगा। अभी चले आते हैं फर्स्ट सेमेस्टर में। फर्स्ट सेमेस्टर का प्रॉब्लम क्या है, आप लोग देखिए C A one, C A two and P C A two के बारे में आप लोग चिंता कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों का सी ए थ्री और सी ए फोर जो मार्क्स है वो सी ए थ्री और सी ए फोर मार्क्स आप लोगों का पहले, और इसके अलावा पी सी ए वन का मार्क्स जो है वो पहले ये भर चुका है। तो मैं ये आप लोगों को नोटिस भी दिखा देता हूँ। चलिए ये वाला नोटिस जो है ये सीनियर बैचेस के लिए, तो देखिए पी सी ए टू यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है टू बी नोटिफाइड लेटर। और जो फर्स्ट सेमेस्टर का जो स्टूडेंट्स है उन लोगों के लिए कहा गया है, देखिए C A three and C A four जो है वो दिया गया है और, अ, पी सी ए वन जो है वो अभी बाकी है, ठीक है। तो इसके चलते ये मैं कहूँगा कि फर्स्ट सेमेस्टर के जितने सारे स्टूडेंट्स हैं उन लोगों का ये जो जितना सारा बास्केट, जी बास्केट जैसे था और वगैरह वगैरह, इसके चलते, अ, बहुत सारा चेंजेस हुआ था। इसलिए C A one and C A two as well as P C A two आपका टाइम से ही दिया जाएगा। You need not to worry about it. University is very much concerned about all the students. मैं बार बार कह रहा हूँ यूनिवर्सिटी इज़ रियली कंसर्न्ड, तो आप लोगों को चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है एंड डोंट वरी, ठीक है। तो आपका मार्क्स जो है वो पोर्टल में एंट्री हो जाएगा। आपका फाइनल अब अभी जो एग्ज़ाम आ रहा है उसके ऊपर कंसंट्रेट कीजिए तो बेहतर होगा। और हाँ, कुछ नया इम्पोर्टेंट, बहुत ही इम्पोर्टेंट, जैसे कि कैसे आप सर्च कर पाएंगे अपना राइट आंसर उसके ऊपर, यानी कि कुछ क्वेश्चन का आपका अगर आंसर नहीं मिल रहा है तो उसका आंसर कैसे फाइंड करेंगे आप, तो ये भी मैं बता दूंगा आप लोगों को। उसका नया वीडियो आ रहा है तो देखते रहिएगा। With this thank you very much and all the best. Subscribe करना मत भूलिएगा प्लीज़। Thank you.